हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने कार्य में बिजी होंगे। तो आइए, आज यूपी बोर्ड की एग्ज़ाम आपका नज़दीक है और उसी की तैयारी के लिए बायोलॉजी का जो पहला चैप्टर है जीव विज्ञान का, class 10th का, तो उसी के बारे में एक शॉर्ट रिवीजन हम आपको बताएंगे कि उस चैप्टर में आपको क्या पढ़ना है, क्या सीखना है। तो इसी के साथ आइए शुरुआत करते हैं आज की क्लास। जैसे कि पहला चैप्टर जो है, जो बायोलॉजी में जो पहला सेक्शन दिया है वो जैव प्रक्रम दिया हुआ है और जैव प्रक्रम के जो अधिकतर भाग हैं वो आपके यूपी बोर्ड के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो उस चीज़ को सीखना होगा कि कौन सा प्रश्न किस हिसाब से लिखना है। हालांकि उसमें फिजिक्स भी रहेगा, केमिस्ट्री भी रहेगा, तो आपको फिजिक्स भी उतना ही पढ़ना है, उतना केमिस्ट्री भी पढ़ना है और उसके साथ साथ में बायो भी पढ़ना है। जैसे होता है ना कि कई बच्चों का मैथ बड़ा अच्छा होता है तो बायोलॉजी थोड़ा समझ में नहीं आता है, लेकिन अगर बार बार अगर उस पर हम मेहनत करेंगे तो वो हमको चीज़ें समझ में आ जाती हैं, क्योंकि बायोलॉजी भी प्रैक्टिकली होता है ना, उसको समझना पड़ता है। तो आइए समझते हैं जैव प्रक्रम। जैव प्रक्रम का मतलब होता है इंग्लिश में Life Process. तो प्रत्येक जीवधारी क्रिया करता है। तो जीवों में यहाँ हमने लिख रखा है कि जीवों में होने वाली जो क्रियाएं होती हैं उन्हीं को कहते हैं जैव प्रक्रम। अब जैव प्रक्रम करने के लिए क्या चाहिए भाई? कि कोई भी अगर कार्य करेगा तो कार्य करने के लिए उसे ऊर्जा की आवश्यकता होगी, लेकिन वो ऊर्जा कहीं ना कहीं से मिलेगा, है ना, वो ऊर्जा कहीं ना कहीं से उसे प्राप्त करना होगा। तो यहाँ समझना होगा दोस्तों कि जैव प्रक्रम के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होगी, कार्य करने की क्षमता को ही ऊर्जा कहते हैं। बट यहाँ देखिए ऊर्जा जो है पोषक तत्वों से मिलेगा और पोषक तत्व कहाँ मौजूद होते हैं? भोजन में होते हैं। बाद में समझते हैं कि पोषक तत्व क्या है, हालांकि मैं ये इसके बारे में बताऊंगा, लेकिन यहाँ पर बारी-बारी से पहले समझ लेते हैं कि आखिर इसका जो चरण है वो क्या है। तो जीवों में इन सब क्रियाओं को करने के लिए उन्हें ऊर्जा की आवश्यकता होगी। तो जैसे क्या क्रिया करेंगे, श्वसन करेंगे ना, श्वसन में क्या होगा कि ऑक्सीजन को ग्रहण करेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ेंगे। तो इन दोनों की क्रियाओं के बीच में क्या हो, मुक्त होता है ऊर्जा। अच्छा, आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि हम श्वसन में सिर्फ ऑक्सीजन को ही क्यों ग्रहण करते हैं, तो ऑक्सीजन का ग्रहण करने का क्या रीजन है भाई? वायुमंडल में, वायु में तो नाइट्रोजन भी है जिसकी मात्रा सबसे ज़्यादा है, अठहत्तर प्रतिशत है, जबकि ऑक्सीजन क्या है, इक्कीस प्रतिशत है। तो हमारी बॉडी जो है ऑक्सीजन को ही क्यों सिलेक्ट करती है? तो ऑक्सीजन का सिलेक्ट करने का जो रीज़न है बच्चे वो ये है कि जो ऑक्सीजन है ना वो ग्लूकोज को तोड़ देता है। अब जब ग्लूकोज को तोड़ता है तो उससे ऊर्जा मुक्त होती है, समझे हो? तो आगे समझते हैं कि इसमें क्या है बच्चे।
तो यहाँ पर हमने पोषण की परिभाषा भी लिख दिया कि जैसे जीवों में ऊर्जा प्राप्त करने की जो विधि है उसी को हम कहते हैं पोषण। अब प्रत्येक जीवधारी है तो उसमें ऊर्जा प्राप्त करने के लिए एक विशेष विधि होती है। कुछ ऐसे जीवधारी होते हैं जो अपना भोजन तो स्वयं बना लेते हैं। क्यों? क्यों बना लेते हैं? क्योंकि उनके पास तो नेचर ने इस तरह से फीचर दिए हुए हैं। और कुछ ऐसे प्राणी होते हैं जो अपना भोजन किसी दूसरे जीवों से प्राप्त करते हैं। अब उसमें भी आप देखोगे कैटेगरी में अलग-अलग देखोगे तो कुछ ऐसे जीवधारी होंगे जो केवल साग सब्जी पर ही निर्भर होंगे, अर्थात पेड़ पौधों के ऊपर ही निर्भर होंगे। परंतु कुछ ऐसे भी जीवधारी होंगे जो केवल सिर्फ मांस पर डिपेंड होंगे। कुछ ऐसे जीवधारी होंगे जो साग भी खाएंगे, सब्जी भी खाएंगे, उसके साथ-साथ मांस भी खाएंगे, अर्थात दोनों खा सकते हैं, तो उन्हें हम सर्वाहारी कहते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी जीवधारी होते हैं जो सड़े गले पदार्थों से भी भोजन प्राप्त करते हैं। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि जीवों में जो ऊर्जा प्राप्त करने की जो विधि है, जो प्रोसेस है, जो नियम है, उसी को हम कहते हैं पोषण। क्या कहते हैं? पोषण कहते हैं। अब पोषण को समझने के लिए यहाँ पर हम पोषण को दो चरणों में अलग-अलग भागों में विभाजित कर सकते हैं। तो आगे समझते हैं कि पोषण के प्रकार क्या हैं। आइए यहाँ समझते हैं। यह है दोस्तों आपका पोषण। पोषण इसको बोलते हैं क्या? न्यूट्रिशन, पोषण। तो जीवों में पोषण मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, है ना। तो पोषण दो प्रकार के होते हैं, एक इधर हो गया बेटा, एक क्या हो गया, इधर हो गया। तो यहाँ देखिए, तो एक तो आपका क्या हो गया, स्वपोषी हो गया, स्वपोषी, जिसे हम क्या बोलते हैं, ऑटोट्रॉफ्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑटोट्रॉफ्स बोलते हैं। जबकि दूसरा क्या है, ऑटोट्रॉफ न्यूट्रिशन। क्या बोलते हैं? ऑटोट्रॉफ न्यूट्रिशन, स्वपोषी पोषण। जबकि दूसरा क्या है, जिसे हम बोलते हैं विषमपोषी पोषण, विषमपोषी पोषण, जिसे हम बोलते हैं हिट्रो, हिट्रोट्रॉप्स, हिट्रोट्रॉप्स कहते हैं। तो पोषण को अगर हम एक ब्रॉड कैटेगरी पर देखें तो पोषण जो होते हैं वो मुख्यतः दो ही प्रकार के होंगे। या तो कोई जीवधारी अपना भोजन स्वयं बना लेगा, या तो कुछ ऐसे जीवधारी होंगे जो अपने भोजन के लिए किसी न किसी जीव पर क्या होंगे, निर्भर होंगे।
है ना। तो इस चीज को समझना होगा। तो कुछ जो जीवधारी हैं वो अपने भोजन के लिए किसी न किसी तरह से क्या है, निर्भर रहते हैं। तो यह जैसे स्वपोषी पोषण हो गया और विषमपोषी पोषण हो गया। अब स्वपोषी पोषण क्या है? स्वपोषी का पोषण का मतलब हमने आपको बताया था ना कि ऐसे जीवधारी जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, जैसे कि पेड़ पौधे हैं, नीले हरे शैवाल हैं, इनके पास क्लोरोफिल होता है और क्लोरोफिल की सहायता से ये भोजन का निर्माण करते हैं, है ना। इसीलिए तो कहा गया है कि जो सूर्य है वो पृथ्वी का प्राथमिक ऊर्जा का स्रोत है, है ना। तो यहाँ पर समझना होगा कि ये देखिए स्वपोषी परिभाषा, स्वपोषी का आप परिभाषा यहाँ लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो कि ऐसे जीवधारी, ऐसे जीवधारी जो अपना, अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, स्वयं बनाते हैं, जैसे, जैसे पेड़ पौधे, जैसे पेड़ पौधे एवं, एवं कुछ जीवाणु, कुछ जीवाणु। अब यहाँ दूसरी परिभाषा दे सकते हैं कि ऐसे जीवधारी, परिभाषा यहाँ दे सकते हैं कि ऐसे जीवधारी, ऐसे जीवधारी जो, जो अपना भोजन, अपना भोजन या ऊर्जा, ऊर्जा, ऊर्जा किसी, किसी दूसरे जीव से प्राप्त करते हैं, प्राप्त करते हैं, प्राप्त करते हैं, प्राप्त करते हैं। तो एग्जाम्पल तौर पे हम दे सकते हैं बच्चे, क्या दे सकते हैं विषमपोषी में, जैसे कि यहाँ पर आ गए बेटा जंतु आ गए ना। अब जंतुओं में भी अपनी एक अलग-अलग कैटेगरी है, तो अलग-अलग कैटेगरी के आधार पर प्रत्येक जीवधारी अपने जो है कि भोजन प्राप्त करता है। तो यहाँ पर समझ लिए ना बच्चों कि पोषण दो प्रकार के हैं, एक तो स्वपोषी पोषण है और दूसरा क्या है, विषमपोषी पोषण है। तो विषमपोषी पोषण में क्या बताया जा रहा है कि ऐसे जीवधारी जो अपना भोजन या ऊर्जा किसी दूसरे जीव से प्राप्त करते हैं। अब इनके बॉडी के अंदर ऐसा फीचर नहीं है कि ये किसी भी दूसरे जीवधारी से भोजन प्राप्त कर सके, है ना? तो अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाता है कि पोषण से आप क्या समझते हैं, तो उसमें आपको पूरा लिखना पड़ेगा कि पोषण क्या है, कि जीवों में ऊर्जा प्राप्त करने की विधि को क्या कहते हैं, पोषण कहते हैं। फिर उनके प्रकार भी तो समझाना होगा, उनके जो प्रकार लिखोगे तो उनकी परिभाषा भी लिखनी होगी। अब इस पोषण को हम अगले टॉपिक में ध्यान से समझते हैं। तब तक के लिए जय हिंद। लगातार मेहनत करते रहिए और फिर मिलते हैं जल्द ही आपको अगली क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।